Good morning students, firstly welcome to all of you in my youtube channel, now in this video we will solve some problems of maths class 4th chapter 11, the name of the chapter is tables and shares, good morning students, सच से पहले आप सुभी का मेरी youtube channel में स्वागेत है, आज की इस वीडियो में हम maths class 4th का chapter 11, tables and shares, इसके कुछ प्रोब्म्स को solve करेंगे, so sea shells, sea shells, sea shells का क्या मतलब है, जैसे आप कभी समंदर के किनारे जाते हैं, तो छोटे छोटे वो शंक टाइप के वो मिलेंगे आपको sea shells, उनको क्या बोलते हैं, sea shells बोला जाता है, छोटे छोटे, drove lives near the sea, drove है वो समंदर के किनारे रहता है, he thought of making necklaces for his three, for his three friends, तो वो आपने तीन दोस्तों के लिए, क्या करना चाहता है, necklace बनाना चाहता है, he looked for sea shells the old day, वो क्या करता था, पूरे दिन भर sea shells को देखता रहता है, he collected 112 sea shells by evening, तो उसने क्या करा, पूरे दिन उसको देखता रहा, और शाम को उसने 112 sea shells क्या किये, collect कि किये, now he had many different colorful and shiny shells, तो वो क्या होते हैं, अल अलगलग colors के sea shells हो गए थे, जो कि बहुत अच्छे चमकते हुए दिखाई दे रहे थे, तो वो क्या सोच रहा है, I will make a necklace of 28 shells, वो बोल ला है कि मैं 28 shells से क्या बनाऊंगा, necklace बनाऊंगा, will these shells be enough to make necklaces, necklaces is for all my friends, तो सोचता है कि 28 shells से एक necklace बनाऊंगा, तो अगर मैं ऐसा करू तो यह क्या, जो 112 shells हैं, यह काफी होंगे मेरे तीनों दोस्तों के लिए necklace बनाने के लिए, तो उसके लिए वो क्या करता है, he took 28 shells for one necklace, वो 112 में से 28 necklace क्या कर लेता है, अलग कर लेता है, sorry, she shells, जो 112 है, उसमें से 28 shells अलग कर लेता है, एक necklace बनाने के लिए, तो उसके पास अब क एक necklace बन गया है, now he was left with 84 shells, again he took 28 more shells for the second necklace, अब second necklace बनाने के लिए वो क्या करेगा, दुबारा उसमें से 28 shells जो हैं वो निकाल लेगा, तो अभी हम दुबारा उसमें से निकाल लेते हैं, so 84 shells बचे थे, 84 में से 28 shells निकाल लिए, तो कितने बच गे उसके पास, 56 shells बच गे, तो एक बार पहले निकाले थे, तो one necklace बन गया, बच बन गया था, अभी हमने 28 निकाले तो 56 बच गे, second necklace बन गया यहां पर, अब next देखेंगे, how many shells are left now, okay 84 थे, 84 में से 28 निकाल लिए, तो कितने बच गे, 56 shells बच गे, so, how many shells are left now, 56 shells, then he took shells for the third necklace, अभी उसने third necklace के लिए भी उसमें से निकाल लिए, तो कितने बच बच थे, second हमारे यहां पर बन गया था, अभी इसमें से फिर third necklace के लिए उसने 28 shells और निकाल लिए, तो अभी कितने बच गे, 28 shells remaining रहेगे, so, यहां पर क्या जाएगा, so he left with 28 shells, अब उसके पास 3 necklace बन गया और 28 shells उसके पास बच गए है, how many necklaces can grow, make from 112 shells, इसमें बुला गया है कि 112 shells से वो कुल total कितने necklace बना सकता है, देखे, एक necklace तो उसने यहां पर बना दिया था सबसे पहले, one necklace यहां बन गया, और second necklace यहां बन गया, third necklace यहां बन गया, अभी उसके पास 28 बच गये हैं, तो 28 और बना देगा, तो क्या हो जाएगा, 28 minus 28 इसका 0, तो इसका मतलब कितने necklace बनेंगे, 4 necklace, so the answer of this question is 4 necklace, are the shells enough for making necklace for all his friends, तो वो बोलें कि क्या, जो यह सारे, जो sheer shells हैं, वो काफी हैं कि उसके सभी दोस्तों के लिए क्या बन जाए, 4 necklace बन रहे हैं, और दोस्तों के 3 हैं, तो इसका मतलब यह काफी हैं, so the answer of this question is, yes, the shells are enough for making necklaces for all his friends, now next, try these, कनू made a necklace of 17 C cells, how many such necklaces can be made using 100 C cells, इसमें बोला गया है, कनू, क्या चाहती है, कनू चाहती है कि वो भी necklace बना है, मगर वो कितनों का बना है, 17 C cells का एक necklace बना है, और उसके पास total necklace है, 100, तो हमें इसमें यह बताना है, कि वो कितने necklace 100 C cells के कितने necklace बना सकती, तो इसमें हम क्या करेंगे, बारे-बारे से 17 को minus करते जाएंगे, और last में जहां तक end नहीं होता, या 17 से अगर कम बसने हैं, तो इसका मतलब वो और नहीं बना बाएगी, तो इसकी series को हम सकते जाएंगे, So, firstly हमने total C cells कितने थे? 100, So, firstly 100-17 equal to 83, first necklace complete हो गया, अब 83-17, 66, second necklace complete हो गया, third 66-17, 49, third necklace complete हो गया, then 49-17 is equal to 32, four necklace complete हो गया, and now next, 32-17 is equal to 15, five necklace complete हो गया, अब हमें 17, 17 का necklace बनाना है, मगर बच्चे हमारे पास 15 है, तो इससे आगे नहीं होगा, तो इहां calculate कर लेंगे total कितने necklace मारे prepare हो गया, 1, 2, 3, 4 and 5, so five necklaces, तो कितने necklace बना सकता है हो, five necklace, So, the answer of this question is five necklaces, So, students, we have completed our today's topic, I hope you would have understood it properly, So, you will write down all the solutions in your fair notebook, and send me the photos of your solutions, if you have any type of doubt, you can also contact to me, Thank you.